हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले अपने Pharmacognosy सेकंड के यूनिट फिफ्थ के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो डायरेक्टली हम जो है यहाँ पर क्वेश्चंस के सॉल्यूशन को समझेंगे, क्योंकि टाइम थोड़ा सा कम है। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट और है कि आपको जो है ये वीडियो कंप्लीट देखनी है, क्योंकि टाइम थोड़ा कम था तो नोट्स इतने प्रॉपर नहीं बन पाए हैं, सारा कुछ इसमें इंक्लूड नहीं हो पाया है। तो वीडियो में मैं आपको सारा कुछ बताने की कोशिश करूँगा, सारा कुछ क्लियर करूँगा। इससे क्या होगा, आपके दिमाग में पूरा का पूरा कंसेप्ट आ जाएगा, डाउट क्लियर हो जाएंगे, तो आप एग्जाम में जाके बड़े आराम से लिख सकते हो। तो ये आपके लिए कंपलसरी है कि आप आज की इस वीडियो को पूरा देखें और कंप्लीट देखें। अब बात करते हैं यहाँ पर हम अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर। तो देखो यहाँ पर जो सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारी इस यूनिट का बनता है वो हमारा क्या रहता है, write about application of chromatography technique in the isolation, purification and identification of crude drug. तो ये हमारा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इसमें बनता है। अब इस क्वेश्चन में सबसे ज्यादा लोग कंफ्यूज रहते हैं कि क्या है, कैसे है, तो आज आपको जो है पूरा क्लियर हो जाएगा इस वीडियो में कि कैसे करना है, क्या करना है, ठीक है। बाकी और इसमें जो सेकंड क्वेश्चन हमारा बनता है वो सेम ही चीज हमारी स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए भी बनती है। अब देखो टाइम थोड़ा सा कम था तो ये वाला हमने टॉपिक यहाँ पे cover नहीं कर पाया है, लेकिन ये आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको ये देखना जरूर है। ऐसा नहीं कि हमने नहीं किया तो आप कहीं से देखोगे नहीं, थोड़ा बहुत आपको देखना जरूर है। बाकी थोड़ा सा बेसिक हम भी आपको बता देंगे कि अगर क्रोमेटोग्राफी की जगह पर अगर ये आ जाता है तो आपको कैसे करना है, तो ये भी आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। Then हमारा सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक और क्वेश्चन आता है, वो आता है write a note on extraction और इट्स मेथड, यानी कि एक्सट्रैक्शन के बारे में पूरा नोट आ जाता है कई बार, या इसके अंदर के जो हमारे टॉपिक्स होते हैं उसके नोट्स आ जाते हैं। तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट हमारे दो ही टॉपिक है, पहला हमारा इसमें आता है परकोलेशन वाली प्रोसेस और सेकंड हमारी इसमें आती है सॉक्सलेट प्रोसेस के बारे में। तो इन सब के बारे में जो है आज हम इस वीडियो में cover करने वाले हैं, तो बस आप जो है वीडियो को पूरा देखते रहेगा। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell Pharma में। तो सब समझेंगे हम थोड़ा सा बेसिक कि हमारे फाइटो कंस्टिट्यूएंट एक्चुअल में होते क्या हैं। तो देखो ये हमारे प्लांट्स के अंदर प्रेजेंट कुछ केमिकल कंपाउंड्स होते हैं जो एक्चुअल में क्या होते हैं, वही हमारे मेडिसिनली एक्टिव कंपाउंड होते हैं। अब एग्जांपल के लिए समझो, मान लो हमारे पास टर्मरिक है, हल्दी है। अब जो हल्दी होती है ना वो हमारे पूरी की पूरी काम की नहीं होती, यानी कि हम जब हल्दी खाते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, एक केमिकल प्रेजेंट होता है या ड्रग प्रेजेंट होता है, उसको हम बोलते हैं कुरकुमिन। तो ये कुरकुमिन है, यही एक्चुअल में जो अपनी एंटीबायोटिक जो भी एक्टिविटी होती है हल्दी की वो अपनी शो करता है। तो क्या होता है कि हम जब इसका ड्रग वगैरह बनाते हैं, दवा बनाते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम डायरेक्टली इस हल्दी के अंदर से क्या करते हैं, कुरकुमिन को बाहर निकालते हैं। Then उस कुरकुमिन का यूज करके जो भी आगे की चीजें होती है वो बनाई जाती हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक टर्मरिक या हल्दी है, उसके अंदर से उसका जो मेन ड्रग है या जो उसका एक्चुअल इंग्रेडिएंट है उसको बाहर निकालना ही क्या कहलाता है, यहाँ पर एक्सट्रैक्शन कहलाता है। और जो चीज हमारे यहाँ पर बाहर निकल के आती है उसको हम क्या बोलते हैं, फाइटो कंस्टिट्यूएंट बोलते हैं। अब अगर इस नाम से समझो, फाइटो कंस्टिट्यूएंट मतलब क्या है, फाइटो प्लस कंस्टिट्यूएंट, यानी कि फाइटो का मतलब होता है प्लांट और कंस्टिट्यूएंट का मतलब होता है कोई भी एक ऐसा पार्ट। तो कह सकते हैं कि यहाँ पर ये एक ऐसा पार्ट है जो हमारे प्लांट्स के अंदर से बाहर निकाला गया है और जो हमारे लिए क्या है, काम की चीज है। तो एग्जाम्पल के लिए समझो कि जो हमारा कुरकुमिन है वो हमारा फाइटो कंस्टिट्यूएंट है, किसका, टर्मरिक का, यानी कि हल्दी का। तो ये हमारी एक्चुअल में क्या होते हैं, फाइटो कंस्टिट्यूएंट होते हैं और इन्हीं के बारे में पूरी हमें स्टडी करनी होती है इस फाइटो केमिस्ट्री के अंदर, जिसको हम यहाँ पर जो है देख रहे हैं, ठीक है। तो अब हमारे लिए मेन क्वेश्चन हमारा आता है write a details note on extraction, मतलब एक्सट्रैक्शन हमारा क्या होता है, कैसे होता है, और इसकी कुछ बातें हम समझते हैं और टेन मार्क्स के अकॉर्डिंग हम समझेंगे, जिससे आपको जो ईजी होता है सारा कहानी।
तो एक्सट्रैक्शन हमारी एक्चुअल में प्रोसेस क्या है? तो देखो, अभी हमने क्या देखा कि हमारा जो कुरकुमिन है वो हमारे एक्चुअल में मेन ड्रग होता है इस टर्मरिक के अंदर, और उसको हम किसी मेथड के थ्रू क्या करते हैं, बाहर निकालते हैं। तो जो हमारा कुरकुमिन है उसको जब हम इस टर्मरिक से बाहर निकाल रहे हैं तो ये जो हमारी प्रोसेस है ना, इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एक्सट्रैक्शन बोलते हैं। यानी कि अगर वैसे पढ़े तो क्या बोल सकते हैं कि द प्रोसेस ऑफ एक्सट्रैक्टिंग या फिर सेपरेटिंग, यानी कि बाहर निकालना, सेपरेट करना medicinally active constituent of plant with the help of solvent and standard procedure. यानी कि हमने किसी भी प्लांट के अंदर से क्या किया, एक मेडिसिनली एक्टिव कंस्टिट्यूएंट को बाहर निकाला, उसको क्या किया हमने उसके साथ एक मतलब पूरा प्रोसीजर किया जिसको हम आगे समझेंगे। तो उसमें हमने सॉल्वेंट का यूज़ किया, कुछ हमने स्टैंडर्ड प्रोसीजर का यूज़ किया, और ये जो पूरी प्रोसेस है यही हमारी एक्सट्रैक्शन कहलाती है। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा आप एग्जाम्पल समझो, लेट करो हमारे पास कोई सा भी एक प्लांट है। अब क्या करेंगे, इस प्लांट में हम किसी सॉल्वेंट का यूज़ करते हैं और साथ में हम क्या करेंगे, इन दोनों के साथ कोई एक प्रोसीजर करते हैं जो हम आगे बढ़ेंगे। और उसके बाद क्या होगा कि जो हमारा प्लांट्स है इसके अंदर का जो एक्चुअल में मेन ड्रग है वो हमारा क्या होगा, वो हमारा बाहर निकल जाएगा। तो अब समझ लो किसको क्या कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो मेन प्लांट हो गया वो तो हमारा प्लांट मटेरियल हो गया, यानी कि क्रूड ड्रग हो गया जिसके हम कर रहे हैं पूरा टाइम। अब इसमें हम एक सॉल्वेंट का यूज़ कर रहे थे तो इस सॉल्वेंट को हम बोलते हैं मेन स्ट्रम। तो ये आप समझ लो। उसके बाद क्या होगा, जब हमने इसका यहाँ यूज़ किया, प्रोसीजर किया, उस प्रोसीजर को हम आगे समझेंगे। उसके बाद हमारा मेन जो ड्रग निकल के आया एक्सट्रैक्ट, उसको हम बोलते हैं मेन ड्रग, और इसी को हम यहाँ पे एक्सट्रैक्ट बोलते हैं। अब देखो यहाँ पर हमने क्या देखा कि जो हमारा टर्मरिक था उसके अंदर से कुरकुमिन निकला, तो पूरा तो निकला नहीं भाई, जितना पार्ट था वो हमारा निकल आया, लेकिन यहाँ पर कुछ बच भी तो जाता है हल्दी का पार्ट। तो जो हमारा बचा हुआ पार्ट होता है, यानी कि जो अनडिजॉल्व रेजिड्यू है, जो हमारा इस सॉल्वेंट के अंदर डिजॉल्व होकर बाहर नहीं निकला है, उसको हम क्या बोलते हैं, मार्क बोलते हैं। यानी कि एक तरह से कह सकते हैं ये हमारा एक तरह से अगर इस पर्पज से देखें तो ये बेस्ट हो गया इसके हिसाब से, अगर हमारा एक्सट्रैक्ट काम का है तो। तो इस तरह से हमारे यहाँ पर तीन से चार चीज़ें होती हैं जो आपको यहाँ पे पता चल गया। अब यहाँ पर देखो ये हमारा फिक्स है, प्लांट मटेरियल होगा, इसके अंदर से एक्सट्रैक्ट फिक्स है, और ये हमारा यहाँ पर फिक्स है, इसके बचा हुआ पार्ट। लेकिन मेन स्टम है ना, ये हम तरह तरह के यूज़ करते हैं अलग अलग चीज़ों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा मेन मेन स्टम है वो हमारे कुछ इस तरह हो सकते हैं कि हमारा वाटर हो सकता है, फिर इथेनॉल हो सकता है, मिथेनॉल हो सकता है, क्लोरोफॉर्म हो सकता है, बेंजीन हो सकती है, डाइक्लोरो इथेनॉल हो सकता है, एसीटोन हो सकता है या पेट्रोलियम ईथर। तो ये हमारे कुछ क्या हो गए, इसके कंपाउंड्स हो गए। उसके बाद इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपको यहाँ लिख देनी है कि जब भी हम किसी भी सॉल्वेंट का यूज़ करेंगे तो वो हमारा पहली बात इनर्ट होना चाहिए। इनर्ट मतलब वो हमारा इस प्लांट के अंदर के साथ क्या करे, कोई भी रिएक्शन ना करे, वरना क्या करेगा वो हमारे इस एक्सट्रैक्ट के या ड्रग की प्रॉपर्टीज बदल देगा, तो भाई हमारे काम का वो नहीं रहेगा। फिर वो हमारा नॉन टॉक्सिक होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। मतलब क्या है कि यहाँ पर जो हमारा ये मेनिस्टम वगैरह है इसमें मतलब ये जहरीला ना हो। अगर इसमें ही कोई खराबी निकली तो भाई ऑब्वियसली बात है हमारे प्लांट के अंदर का जो ड्रग बनेगा वो भी खराब निकलेगा, तो हम इसका यूज़ कैसे करेंगे फिर दवाई में। तो ये हमारा मेन कुछ फंडा होता है। बाकी हमारा इनफ्लेमेबल होना चाहिए, आ, मतलब जलना वलना नहीं चाहिए, उड़ जाए कोई बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे कुछ मेथड्स आते हैं एक्सट्रैक्शन के, वो आपको डायरेक्टली लिख देने हैं। तो देखो यहाँ पर हमारे कुछ थे कन्वेंशनल मेथड, तो इसमें हमारे ये सारी चीज़ें आती हैं। अब पहला हमारा है मैसीरेशन, इन्फ्यूजन, परकोलेशन, डाइजेशन, डेकोटेशन या फिर सॉक्सलेट एक्सट्रैक्शन। तो ये सारे में जो हमारे ये पांच आपको दिख रहे होंगे, ये बेसिकली हमारे टू मार्क्स में कई बार पूछे गए हैं, तो इनको आपको सभी को जो है ध्यान में रखना है। उसके बाद इसके अंदर का जो हमारे दो परकोलेशन और ये सॉक्सलेट एक्सट्रैक्शन, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कई बार लॉन्ग में भी आए हैं और सेवन मार्क्स में बड़े आराम से आ जाते हैं।
बाकी हमारी कुछ यहाँ पर मॉडर्न टेक्निक्स भी हैं, जैसे हमारा पहला आता है माइक्रोवेव असिस्टेड एक्सट्रैक्शन, फिर हमारा आता है प्रेशराइज लिक्विड एक्सट्रैक्शन एक्सट्रैक्शन। तो यहाँ पर देखा जाए ना तो हमारे मेनली हमारे यही इंपॉर्टेंट है। बेशक ये कन्वेंशनल है, लेकिन सबसे ज़्यादा इस्तेमाल भी ये किए जाते हैं। और जो भी हमने अभी तक ड्रग्स पढ़े, आपने थर्ड यूनिट में देखा भी होगा, तो सबसे ज़्यादा यूज़ हमने इसी वाले अपरेटस का किया था और इसका भी हमने बहुत बार किया था और मैसीरेशन तो हमने बहुत किया था। तो देखा जाए तो ये सारी ही चीज़ें हमारे लिए काम की है, तो हम इन्हीं के बारे में यहाँ पर डिटेल्स में पढ़ेंगे और इसमें हम केवल एक देख लेंगे, बहुत है, अगर आ गया तो भाई आपके केस में नहीं आया तो कोई बात नहीं, वरना ये चीज़ हमारी जो है काम की है, इसको हम पूरे के पूरे को पढ़ने वाले हैं अच्छे से। तो पहला हमारा इसमें आता है मैसीरेशन। तो मैसीरेशन का मतलब क्या होता है? सोकिंग। अब सोकिंग का मतलब क्या होता है? सोखना। अब जैसे मान लो एग्जांपल के लिए हर घर में जो है आप लोगों ने देखा होगा चने वगैरह भिगाए जाते हैं पानी में, दाल वगैरह, ये सारी चीज़ें जो है पानी में भिगाई जाती हैं। तो उसी तरह का कुछ फंडा हमारा जो है यहाँ पर किया जाता है मैसीरेशन प्रोसेस में। अब क्या किया जाता है तो देखो यहाँ पर एक हमारा कंटेनर होता है पूरा का पूरा, उसमें हम क्या करते हैं सबसे पहले एक सॉल्वेंट को फिल कर देते हैं। अब सॉल्वेंट हमारा जब फिल हो जाता है तो उसके अंदर हमारा जो भी प्लांट मटेरियल है जिसका हमको एक्सट्रैक्ट बाहर निकालना है, उस प्लांट मटेरियल को हम क्या करते हैं इसके अंदर डाल देते हैं। और जब हम इसके अंदर डाल देंगे उसके बाद क्या करते हैं हम इसको यहाँ पर बंद कर देंगे। अब ये हमारा पूरा का पूरा तैयार हो गया। अब चाहे तो हम इसको ऐसे ही रख देते हैं तीन से चार, मतलब यहाँ पर अगर हम सिर्फ इसको ऐसे ही रखेंगे ना तो ये हमारा लगभग दस से पंद्रह दिन की पूरी प्रोसेस होगी। और इसके बाद क्या होगा, जो भी हमारा प्लांट मटेरियल होगा वो हमारा क्या होगा, इसके अंदर जो हमारा सॉल्वेंट पड़ा था, अगर एग्जाम्पल के लिए ले लो वाटर पड़ा था, तो वाटर के अंदर डिजोल्व हो जाता है, यानी कि यहाँ से जो हमारा प्लांट मटेरियल इसके अंदर से निकल के और पानी के अंदर घुल जाता है। फिर हम क्या करते हैं इसको बाद में आ, मतलब वो जो आ, छान लेंगे, फिल्टर कर लेंगे और इसके बाद क्या होगा, हमारा जो भी एक्सट्रैक्ट होगा, जो वेस्ट वाला मार्क हमारा बाहर निकल जाएगा और जो हमारा एक्सट्रैक्ट है वो हमारा इस वाले लिक्विड में या सॉल्वेंट में मिल जाएगा। तो ये बेसिकली फंडा होता है। अब अगर हमको इसके दिन कम करने हैं तो हम इसमें क्या करते हैं, हम इसमें एजिटेशन भी लगा देते हैं। अब एजिटेशन मतलब क्या कि यहाँ पर या तो हम इसको साथ के साथ घुमाते जाएंगे इस तरह से। अब आपने देखा होगा आप चीनी डाल दो दूध में, अब अगर चीनी को आप ऐसे ही रख दोगे तो भाई दूध में उस चीनी को घुलने में काफ़ी अच्छा खासा टाइम लग जाएगा। लेकिन अगर आपको जल्दी घुलनी तो आप क्या करोगे, उसमें इस तरह से आप चम्मच से घुमाने लग जाओगे तो यहाँ पर क्या होगा, वो दूध में चीनी जल्दी घुल जाएगी। सेम प्रोसेस है कि अगर हम यहाँ प्लांट मटेरियल्स में डाल देते हैं, अगर हम इसमें कुछ भी ना करें तो दस से पंद्रह दिन लगेंगे। अगर हमको ये काम जल्दी करना है, हम इसमें एजिटेशन भी लगाते हैं, यानी कि थरथराहट एक तरह से इसके नीचे किसी पे इसको रख देंगे तो इसमें ऐसी मूवमेंट होगी हल्की हल्की, और इससे क्या होगा, ये प्लांट के अंदर का जो एक्सट्रैक्ट है वो हमारा बहुत जल्दी बाहर निकल जाएगा सॉल्वेंट में। और ये हमारी सिंपल है मैसीरेशन, यानी कि सोखना, यानी कि जो हमारा प्लांट मटेरियल था इसके अंदर का जो भी पार्ट है वो पानी ने क्या किया, सोख लिया या सॉल्वेंट है। तो ये हमारी बेसिकली फंडा हो गया। सेकंड हमारा इसमें आता है इन्फ्यूजन। तो ये भी हमारा सेम इसी की तरह है, लेकिन यहाँ पर जो हम लंबे टाइम के लिए इसको करते हैं, यानी कि मिनिमम तीन दिन है या तीन दिन तक मतलब एजिटेट करेंगे, वरना ये कई बार जो है लंबी प्रोसेस भी हो जाती है। तो ऐसा हमारा इसमें कुछ नहीं होगा इन्फ्यूजन में। इन्फ्यूजन क्या होगा, हमारा शॉर्ट टाइम के लिए होता है, बाकी लगभग ये हमारा सेम होगा। कोई भी पानी वगैरह लेंगे, उसमें हम अपने सॉल्वेंट जो भी हमारे प्लांट एक्सट्रैक्ट उसको डालेंगे, फिर या तो ठंडे पानी में डालेंगे या बॉइल्ड में डालेंगे, जो भी उसके अंदर का मटेरियल होगा वो हमारा बाहर निकल जाएगा। एग्जाम्पल के लिए बहुत लोगों ने सुना होगा कि अगर आप किशमिश वगैरह को पानी में डालोगे, फिर जो पानी बनता है बाद में वो हमारा बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक हो जाता है, किशमिश का सारा भाग उसमें आ जाता है।
मैंने एक बार ट्राई किया था लेकिन पी नहीं पाए थे, बहुत वैसा लग रहा था अजीब सा। तो ये हमारे इस तरह होते हैं। थर्ड हमारी इसमें आती है डाइजेशन। तो डाइजेशन में आप मतलब थोड़ा सा नाम से समझो क्या हो रहा है कि जो हमारी चीज़ हो रही थी इसमें आपको यहाँ पे दिख रही होगी सेम फंडा हुआ है, बस यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम नीचे से उसको हीट भी प्रोवाइड करेंगे और हीट लगभग हम 40 से 60 डिग्री तक उसको प्रोवाइड करते हैं। और इससे क्या होगा, देखो आपको पता होगा कोई भी चीज़ है वो ठंडे पानी में कम घुलती है बल्कि गर्म पानी में ज़्यादा अच्छे से घुल जाती है। तो जब हम उसके साथ ऐसा कुछ करते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, जो वो चीज़ जो हमारे यहाँ पर टाइम लग रहा था वो हमारा थोड़ा जल्दी होगा और जो हमारा एक्सट्रैक्ट है वो हमारा काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से हमारे इस पानी के अंदर आ जाएगा, जो हमारे जो सॉल्वेंट है उसके अंदर आ जाएगा। तो ये हमारा डाइजेशन कहलाता है। बस यहाँ पर हम क्या करें, थोड़ी सी हीट को और साथ में अप्लाई कर रहे हैं। तो ये बेसिकली इसका फंडा हो गया। बाकी हमारा ये मैसीरेशन की तरह था। फिर हमारे यहाँ पर आता है डिकॉक्शन। तो इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारा प्लांट मटेरियल होगा उसको हम कोई भी बॉइल्ड वाटर में डाल देंगे या फिर ठंडे में भी डाल सकते हैं और उसमें डाल देंगे, निकल आएगा, उसको हम बाहर निकालेंगे। मतलब सिंपल प्रोसेस, ऐसा कोई फंडा नहीं है, बस इसमें हम जो है पानी का ही स्पेशल यूज़ करते हैं। तो ये हमारे कंप ये उन प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा जिसमें जो हमारे वाटर सॉल्यूबल है, यानी कि पानी में अच्छे घुल जाते हैं और जिनमें हीट स्टेबल मतलब कंसिस्टेंट होते हैं, जो हीट वगैरह को सहन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम बॉइल्ड वाटर में उसको डालें यानी कि गर्म पानी में डालेंगे। अब मान लो कोई चीज़ अगर हमारी गर्म पानी में खराब हो जाती है देन हम जो है उसका इसमें यूज़ नहीं करेंगे। तो इस तरह ही हमारे बेसिकली पूरे के पूरे फंडे होते हैं। अब समझते हैं हम अपनी परकोलेशन प्रोसेस के बारे में। तो देखो ये हमारी इंपॉर्टेंट प्रोसेस है जो कई बार डायरेक्टली एग्जाम में भी आई गई है। तो इसको हम जो है डायरेक्टली जो है इसी स्ट्रक्चर के बेस पे समझते हैं, बाकी जो भी इसकी कहानी है वो यहाँ पर आपको लिखी हुई मिल जाएगी। तो पहली बात समझो कि ये हमारी एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें क्या होता है कि हमारा ऊपर से मतलब सॉल्वेंट अपना डालेंगे और वो नीचे इस तरह से डिस्प्लेसमेंट में नीचे मूव करता है और मूव करेगा तो जो भी हमारे यहाँ पर ड्रग पार्टिकल होता है या जो भी हमारे प्लांट मटेरियल होगा उसके अंदर का जो भी एक्सट्रैक्ट होगा उसको यहाँ से बाहर निकाल देगा। तो ये देसी फंडा आप समझ गए। आप समझो कि इसमें आखिर होता क्या है। तो इसमें बेसिकली हमारे जो है चार से पांच स्टेप होते हैं। पहला स्टेप हमारा होता है साइज रिडक्शन वाला। तो इसमें क्या होगा कि देखो हमें जो भी प्लांट का मटेरियल का एक्सट्रैक्ट निकालना है वो हम यहाँ पर लेंगे और उसको हम थोड़ा सा सुखाकर ड्राई करके एयर में या सन में और उसको क्या करेंगे, थोड़ा सा पीस लेंगे, यानी कि उसको कोर्स या फिर फाइन पाउडर में कन्वर्ट कर लेंगे। ठीक है, जब हमारा ये बन गया देन हमारी सेकंड चीज़ आती है यहाँ पर इम्बिबिशन वाली। तो जो हमारा इम्बिबिशन है इसको हम क्या बोलते हैं, इसमें हम क्या करते हैं, कोई भी हमारा ड्रग पार्टिकल होगा उसमें हम दूसरे को क्या करेंगे, थोड़ा सा मॉइस्चराइज कर देते हैं। यानी कि मान लो यहाँ पर ये हमारा पूरा का पूरा क्या था, ड्रग पाउडर था, अब ये हमारा थोड़ा सा ड्राई फॉर्म में था, तो ड्राई से एक्सट्रैक्ट निकलना थोड़ा सा वैसा हो जाता है डिफिकल्ट काम। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा सा गीला कर लेंगे, यानी कि मॉइस्चराइज कर लेंगे। अब मॉइस्चराइज करने के लिए जो हमारा सॉल्वेंट है जिसका हम यूज़ करते हैं मैनस्ट्रम का, उसका हम यूज़ करेंगे और सफिशियंट अमाउंट ही यूज़ करेंगे, मतलब इतना सा यूज़ करते हैं जितने में क्या हो जाए ये हमारा मॉइस्चराइज हो जाए, यानी कि गीला होता है और उसमें हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो ये हमारी सेकंड प्रोसेस होती है इम्बिशन वाली। अब थर्ड हमारी आती है पैकिंग। तो एक तरह समझो कि अब हमको जो है अपना ये अपरेटस पूरा का पूरा तैयार करना है। तो इसके लिए क्या करना है कि ये हमारा कहलाता है परकोलेटर पूरा। अब इसमें क्या होता है, ये कोन शेप का होता है, सिलेंड्रिकल टाइप होता है और नीचे ऊपर दोनों तरफ से हमारा ओपन होता है। अब नीचे की तरफ हम यहाँ पर क्या लगाते हैं, हम यहाँ पर लगाते हैं अपना स्टॉपर, जो क्या करेगा इसको बंद रखता है स्टार्टिंग में। ठीक है, तो हमने पहले यहाँ पर लगाया स्टॉपर अपना बंद है। फिर हम यहाँ पर एक फिल्टर पेपर का यूज़ करते हैं। देन हम यहाँ पर जो अपनी कॉटन भर देते हैं। कॉटन मतलब गिलास वुल भी बोल सकते हैं या फिर कॉटन, वो हमने यहाँ पर अपनी भर ली, जिससे इसकी जो है एफिकेसी या जो हमारा कंपाउंड मिले वो बहुत ही ज़्यादा प्योर मात्रा में हमको देखने को मिले। तो ये हमने यहाँ पर भर लिया।
उसके बाद हम यहाँ पर क्या करते हैं, देन हम अपना जो भी हमारा ड्रग था प्लांट मटेरियल जिसको हमने पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट किया था, उसके बाद हमने इसको जो है इम्बिबिशन भी किया था, यानी कि थोड़ा सा मॉइस्चराइज किया था, उसको हम यहाँ पर फिल कर देते हैं। और जब हमारा ये पूरा का पूरा फिल हो जाता है देन हम इसके ऊपर एक और फिल्टर पेपर लगाते हैं। फिर हम यहाँ पर या तो कॉटन लगाएंगे या फिर जो हमारी सैंड होती है ना, धुली हुई सैंड का यूज़ करेंगे, जिससे हमारा ड्रग हमको प्योर मात्रा में मिले। तो यहाँ पर हम थोड़ी सी मिट्टी वगैरह का यहाँ पर यूज़ करते हैं, जो हम क्या करेंगे यहाँ पर थोड़ी सी भर लेते हैं। अब जब इतना पूरा हो जाता है देन हमारे यहाँ पैकिंग भी हो गई, मतलब पूरा हमारे ये तैयार हो गया। उसके बाद हमारे यहाँ पर प्रोसेस आती है मैसीरेशन वाली। तो मैसीरेशन में क्या करते हैं कि हम यहाँ पर पहले अपना जो मेन स्टेम है या जो हमारे यहाँ पर सॉल्वेंट था उसको हम यहाँ पर फिल कर देंगे। और जब हमारा पूरा यहाँ पर फिल हो जाएगा तो आपको पता है ऑटोमेटिक ये हमारा नीचे जाएगा, भाई ग्रेविटी तो अपना काम करेगी। तो जब हमारा ये नीचे जाएगा, मूवमेंट करेगा, तो ये हमारा धीरे धीरे क्या होगा, इसको क्रॉस करेगा यहाँ पर और यहाँ हमारे ड्रग्स के पास पहुँच जाएगा जो हमारा प्लांट मटेरियल है। और फिर क्या करेगा, वो इसको भी क्रॉस करेगा और इसके अंदर का जो भी हमारा कंटेंट होगा या मटेरियल होगा उसको अपने साथ लेते हुए नीचे जाएगा। और यहाँ पे जो उसके बड़े पार्टिकल्स होंगे वो हमारे यहाँ पर फिल्टर हो जाएंगे और जो बचा हुआ पार्ट है वो हमारा इसमें क्या होगा, फिल होने लगेगा। तो इस तरह हमारी ये धीरे धीरे प्रोसेस यहाँ पर मैसीरेशन वाली चलती रहती है। और फाइनली फिर हमारी यहाँ पर आती है परकोलेशन वाली। तो इसमें यहाँ पर ये मतलब मैसीरेशन आपको पता लगेगा, परकोलेशन ये मैंने आपको कंबाइंड बता दिया है। तो इसमें क्या होगा, जैसे हमारा ये पूरा फिल हो जाता है, उसके बाद यहाँ पर जब ये मतलब हमको दिख जाता है, ये हमारा पूरा किसका होता है, गिलास का होता है, हमको पूरा क्लियरली दिख रहा होता है। तो हमको लगता है जब यहाँ पर थोड़ा बहुत हमारा हो गया है, हम इस स्टॉपर को यहाँ से ओपन करते हैं और यहाँ पे हम नीचे अपना जो है इस तरह का अपना कोई भी बीकर वगैरह रख लेते हैं। तो धीरे धीरे जो भी एक्सट्रैक्ट होगा वो हमारा इसमें फिल होने लगेगा, भर जाएगा। और यहाँ हमको जो है बाकी ऐसे ही करते करते हमारा पूरा का पूरा ये मेन स्टेम इसको लेते हुए पूरा जब बाहर निकल आता है तब हम जो है इसको बंद कर देते हैं। और अगर हमको ये प्योर मात्रा में चाहिए, यानी कि और भी ज़्यादा प्योर चाहिए, तो हम इसको फिर से जो है इसमें डाल देते हैं, फिर से हमारी प्रोसेस चलेगी, निकलेगा, फिर से हम इसमें डाल देंगे। तो इस तरह करते करते क्या होगा कि जो हमारा एक्सट्रैक्ट होगा वो एकदम जब एक्सट्रैक्ट हमको मिल जाएगा, जो उसका एक्चुअल में केमिकल या ड्रग होगा वो हमको जब मिल जाएगा तो वो हमको यहाँ बाहर मिल जाएगा। तो इस तरह ये हमारी प्रोसेस चलती रहती है। और एक और चीज़ है, यहाँ पर हम इसको बाद में बंद कर देते हैं ऊपर से, और करते टाइम भी हम इसको बंद रखते हैं, मतलब ये हमारा ऊपर से जो है क्लोज रहता है। मैंने आपको बताया नहीं, ये हमारा क्लोज रहता है। तो ये थी पूरी प्रोसेस बेसिकली परकोलेशन के बारे में। बाकी इसको लिखना कैसे है तो आपको यहाँ पता चल गया होगा, आपके पास चार से पांच प्रोसेस हैं। पहले आप लिखेंगे साइज रिडक्शन के बारे में, देन लिखेंगे इम्बिबिशन, देन लिखेंगे पैकिंग, देन लिखेंगे मैसीरेशन और देन लिखेंगे परकोलेशन। परकोलेशन हमारी वही थी जिसमें हम क्या कर रहे थे, नीचे का जो टॉप था ये वाला, इसको ओपन कर रहे थे, यहाँ से इसको बाहर निकाल रहे थे, तो ये प्रोसेस हमारी परकोलेशन कहला रही थी। और इसको तब तक करेंगे जब तक हमारा तीन बाई चार का वॉल्यूम ना रह जाए उसका, बस इतना सी बात है, ठीक है। बाकी ये हमारा बेसिकली एक लंबी प्रोसेस होती है, इसका मतलब क्या है, इसमें काफ़ी ज़्यादा दिल लग जाते हैं कभी-कभी और आवर मतलब लग ही जाते हैं। तो एक तरह से कह सकते हैं कि ये लॉन्ग ड्यूरेशन वाली हमारी प्रोसेस होती है। तो इस तरह हमारी ये पूरी की पूरी हो गई। अब सेकंड हमारी सबसे इंपॉर्टेंट इसमें आती है एक्सट्रैक्शन वाली प्रोसेस, वो हमारी होती है सॉक्सलेट अप एक्सट्रैक्शन। तो इसको हम जो है हॉट कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन प्रोसेस नाम से भी जानते हैं। तो ये आपको यहाँ पे याद रखनी है। अब पहले हमें समझना है इसका स्ट्रक्चर, यानी कि जो हमारी अपरेटस है उसके बारे में। यही हमारा बेसिकली इंपॉर्टेंट है और यही एग्जाम में कई बार देखने को मिला है। तो ये हमारा इस तरह पूरा लगा होता है, ये आप देख सकते हैं। बाकी इसको बनाना कैसे तो आप समझ लो, इसमें हमारी कुछ चीज़ें होती हैं। पहला आपको ये दिख जाएगा, ये हमारा होता है डिस्टिलेशन फ्लास्क, यानी कि राउंड बॉटम फ्लास्क इसको बोलते हैं। देन ये जो पूरा फंडा होता है इसको हम बोलते हैं सॉक्सलेट एक्सट्रैक्टर ट्यूब या फिर एक्सट्रैक्शन ट्यूब, यानी कि इसी के अंदर हमारी जो मेन प्रोसेस है ये वाली हमारी यहाँ पर होती है एक्सट्रैक्शन वाली, ठीक है। तो इसमें हमारी क्या क्या होती है, तो यहाँ भी ये आपको दिख जाएगी, ये हमारी एक साइफन ट्यूब होती है, इसको मैंने यहाँ घुमा के लगाया है तो कंफ्यूज मत होना। और ये हमारी एक साइड ट्यूब होती है और इसमें हमारा होता है थिम्बल, ये हमारा एक तरह से फिल्टर पेपर का एक पूरा चैम्बर होता है जिसके अंदर हम जो अपने ड्रग्स को फिल करते हैं। फिर यहाँ पर ये हमारा एडेप्टर है और इसी एडेप्टर के साथ में हमारा कंडेंसर यहाँ पर अटैच होता है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे इस पूरे को असेंबल्ड करेंगे। कैसे करते हैं आपको मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले हमारा जो इसमें पार्ट होता है ये वाला होता है सॉक्सलेट एक्सट्रैक्टर ट्यूब वाला। तो आप करते क्या है तो ये समझो। तो सबसे पहले जो भी हमारा प्लांट मटेरियल होगा उसको हम क्या करेंगे, ड्राई करेंगे और उसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। और जब वो हमारा पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है देन क्या करेंगे हम उसको इस वाले जो हमारा थिम्बल वाला पार्ट है इसमें फिल कर लेंगे। अब कहोगे कैसे, तो भाई हमारे ये ओपन है ना, इसीलिए तो मैंने यहाँ पर आपको दिखाया कि ये हमारा ओपन होता है, जिससे मैं आपको बता सकूँ कि क्या करेंगे हम यहाँ से क्या करेंगे, डायरेक्टली इस वाले पार्ट को यहाँ पर फिल कर लेंगे। और जो थिम्बल वाला पार्ट है वो हमारा लगभग फिल्टर पेपर से ही बना होता है, ज़्यादा कुछ इसमें ऐसा नहीं होता, तो हम इसमें यहाँ पर फिल कर लेंगे। और जब हमारा ये पूरा फिल हो जाता है उसके बाद हाँ, नीचे जो हमारा होगा यहाँ पर हम अपने सॉल्वेंट को फिल कर लेंगे। और सॉल्वेंट को हम क्या बोलते हैं, मैन स्टम बोलते हैं। तो ये दोनों चीज़ जब फिल हो जाती हैं उसके बाद क्या करेंगे हम इनको यहाँ पर फिट कर देंगे। तो मैंने थोड़ा सा घुमा दिया आपको यहाँ समझाने के लिए, तो ये हमारा फिट हो गया, पूरा लग गया। इसके बाद अडेप्टर की मदद से हम यहाँ कंडेंसर को फिल कर देते हैं। अब जो हमारे ये कंडेंसर है इसको हम रिफ्लक्स कंडेंसर नाम से भी जानते हैं। अब रिफ्लक्स वर्ड क्यों आता है, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा आउटपुट नहीं दिया, यानी कि यहाँ से हमारे जो वेपर्स जाएंगे ऊपर तक जाएंगे, फिर यहाँ से हमारा लिक्विड जाएगा ठंडा होता है और ऊपर से निकल जाएगा। तो जैसे ही लिक्विड ऊपर जाता है, जो यहाँ पर वेपर्स हमारे हैं वो हमारे फिर से ठंडे होकर नीचे आ जाते हैं, और जो बचे हुए वेपर्स हैं वो हमारे फिर से ऊपर जाएंगे, ठंडे होकर फिर से नीचे आ जाएंगे। तो इस तरह हमारी ये प्रोसेस चलती रहती है। मतलब यहाँ से हमें आउटपुट नहीं लेना, जो हमारे वेपर्स हैं वो हमारे फिर से जहाँ गर्म होकर आएंगे, ठंडे होकर नीचे जाएंगे, फिर से गर्म होकर आएंगे, तो वहीं के वहीं क्या होता है एक कंसनट्रेटेड फॉर्म में कन्वर्ट होने लगते हैं। मतलब वहीं के वहीं एक तरह से गाढ़े होने लगते हैं, प्योर फॉर्म में होने लगते हैं। तो इसलिए ये हमारा रिफ्लक्स कंडेंसर कहलाता है। तो यहाँ तक आप पूरा फंडा समझ गए। अब समझो इसकी प्रिंसिपल या बोल सकते हैं प्रोसीजर। तो यहाँ पर ऐसा नहीं, देखो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें लिखी मिल जाएंगी, कंसर्न अपरेटस आप चाहो इनको डिटेल्स में लिख सकते हो, और ये प्रोसीजर मैं बस आपको यहाँ डायरेक्टली समझा देता हूँ। तो आप करते क्या है कि सबसे पहले हमने देखो यहाँ पर अपना फिल कर लिया और फिर हम इन सबको अटैच कर दिया, यहाँ पर हमने अपना सॉल्वेंट था वो भी फिल कर लिया, और जब ये पूरा फंडा फिल हो जाता है देन ये हमारा होता है हीट सोर्स। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं इसको चालू कर देते हैं। जैसे ही हमारा ये चालू होता है इसके अंदर जो हीट है वो हमारे इस राउंड बॉटम फ्लास्क को गर्म करने लगेगी, और जब इसमें ये गर्मी बढ़ेगा तो यहाँ पर जो भी हमारा सॉल्वेंट है वो क्या होगा, वो वेपर्स में जाके कन्वर्ट हो जाएगा। और जब वो वेपर्स में जाके कन्वर्ट होगा तो देखो ये तो छोटी सी पाइप है, तो ये जो चीज़ है हमारी इसके थ्रू क्या होगा वो हमारा ऊपर जाएगा। अब यहाँ पर हमारा क्या लगा है, थिम्बल लगा हुआ है, तो हल्का बहुत यहाँ से मतलब ये चीज़ हमारी इसको क्रॉस नहीं करेगी, वो हमारी साइड ट्यूब के थ्रू क्या होगी ऊपर जाने लगेगी। और जब वो हमारे वेपर्स ऊपर जाएंगे तो इस एडाप्टर के थ्रू क्या पहुंच जाएंगे, कंडेंसर में पहुंच जाएंगे। अब ये वेपर्स में ऊपर पहुंचे, अब यहाँ पर कंडेंसर हमारा कौन सा है, रिफ्लक्स वाला। तो यहाँ पर जैसे ही हमारा ठंडा पानी इन होगा यहाँ से बाहर निकलेगा, तो ये जो हमारी ये चीज़ हमारी क्या हो जाएगी, ठंडे होकर ये फिर से हमारी नीचे जाएगी। अब जब ये हमारा कंडेंसर से नीचे जाएगा ना लिक्विड, तो वो हमारा इसमें नहीं जाएगा, वो कहाँ पे जाएगा, हमारे थिम्बल वाले पार्ट में जाएगा। यही तो इसकी मेन खासियत है कि वो आया यहाँ से, वेपर्स से भाई कहीं से आ सकते हैं, लेकिन जो लिक्विड है वो तो हमारा डाउन तो इसी वाले रास्ते से होगा। तो जब वो हमारे नीचे जाता है तो यहाँ पर आपको जो दिख रहे होंगे ना ये थिम्बल वाले पार्ट है, यहाँ पर हमारा ड्रग्स भरा हुआ है, इसके अंदर वो जाएगा और इसमें धीरे धीरे क्या होगा, फिल होने लगेगा। और जब इसमें धीरे धीरे फिल होगा फिल होगा, और जब वो हमारे यहाँ से फिल होगा तो ऑटोमेटिक आपको पता है यहाँ से मूव करेगा, और जब वो हमारे यहाँ तक फिल हो जाएगा पूरा तो यहाँ से जो हमारा ये मूवमेंट था वो हमारा इधर होने लगा।
ये थोड़ा सा और नीचे होता है, मेरे से ऊपर बन गया, तो हमारा फिर यहाँ से मूव करेगा। वैसे मूव नहीं करता, लेकिन यहाँ तक जब फिल हो जाएगा ये वाला तो यहाँ से हमारा मूव करेगा, यानी हमारा मूव करेगा और इसके अंदर का जो भी एक्सट्रैक्ट होगा वो हमारा इसके थ्रू क्या होगा, यहाँ से इसके अंदर आ जाएगा। और फिर से हमारा ये गर्म हो रहा है तो यहाँ नीचे आके इसमें मिलेगा और ये फिर से हमारा ऊपर जाएगा। तो इस तरह ये हमारी एक कंटिन्यूस प्रोसेस होती है, मतलब इसमें लगातार काम जो है चलता रहता है। फिर से हमारे ये ऊपर जाएगा, सेम प्रोसेस होगी, यहाँ हमारा फिर ये थिम्बल पे गिरेगा और इसमें हमारे ड्रग्स को एक्सट्रैक्ट करेगा और जो एक्सट्रैक्ट होगा वो हमारे इसके थ्रू क्या होगा, इसमें नीचे आएगा। तो इस तरह ही हमारा कंटिन्यूस चलता रहता है और फाइनली क्या होता है, एक हमारा प्योर फॉर्म में, गाढ़े फॉर्म में क्या होता है, एक्सट्रैक्ट हमको इस राउंड बॉटम फ्लास्क के अंदर क्या होता है, देखने को मिलता है। मतलब यहाँ का जो भी मटेरियल होता है वो हमारा धीरे धीरे यहाँ से जाके इसमें चला जाता है। अब सोचो कि ये प्रोसेस लंबी होनी चाहिए, ऑब्वियसली बात है, तो इसमें लगभग जो है आठ से नौ घंटे या कभी-कभी दस घंटे तक पूरे लग जाते हैं, ये इसका मेन फंडा है। बाकी ये हमारा गर्म भी हो रहा है, अगर इसमें हम हीट या वेपर्स का यूज़ नहीं करते तो ये प्रोसेस आप समझ सकते, पहले तो ये पॉसिबल ही नहीं है, वरना ये प्रोसेस में हमारा बहुत ज़्यादा टाइम लगता था, क्योंकि इसमें डायरेक्टली हमने इसको इसमें नहीं मिलाया, जो हमारे वेपर्स हैं वो हमारे ऊपर जा रहे हैं, फिर वो इसमें आ रहे हैं, फिर इसको एक्सट्रैक्ट करके इस तरह हमारा ये पूरा फंडा चलता रहता है। तो ये थी हमारी सॉक्सलेट अपरेटस की पूरी की पूरी कहानी। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब जो भी इसकी प्रोसीजर है ये आप यहाँ से देख के लिख सकते हैं, बाकी सारी बातें आपको यहाँ समझ आ गई होंगी। एक और बात है यहाँ पर कि देखो जब हमको पता चलता है, देखो सारा का सारा हमारा क्या होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, हमको दिखता है। तो हमको लगता है कि यहाँ पर कम रह गया, हमको एक तरह से एक्सट्रैक्ट मिल गया, तो हम क्या करेंगे, इसको फिर से मतलब खोलेंगे और इसके अंदर का जो थिम्बल वाला पार्ट है उसको हम ऐसे हाथ से बाहर निकाल लेंगे, उसको फेंक देंगे, दूसरा फिल कर लेंगे और फिर से हम अपना काम शुरू कर देंगे नया। तो इस तरह ये हमारी नॉर्मल प्रोसेस चलती रहती है। एडवांटेज की बात करें तो हमारा ये कम टाइम ले रहा है, परकोलेशन कम से कम तीन दिन ले रहा था, ये हमारा उससे कम टाइम ले रहा है। बाकी ये इकोनॉमिकल भी ज़्यादा है क्योंकि इसमें कोई भी वेस्टेज नहीं है, वहीं के वहीं सारा होता है और मेन ड्रग हमको वहाँ मिल जाता है। और ये लार्ज स्केल पर भी हम परफॉर्म कर सकते हैं क्योंकि कंटिन्यूस प्रोसेस है, कर सकते हैं। बाकी जो हमारा ये वाला आपको दिख रहा होगा जो लेबोरेटरी वगैरह में होता है, इसमें भी हम जो है लगभग अस्सी से सौ एम एल तक हम इसको बड़े आराम से कर सकते हैं, सौ एम एल दो सौ एम एल तक। तो एक तरह से हमारा ठीक ठाक लार्ज अमाउंट में हो जाता है। बाकी इसकी और भी कुछ प्रोसेस होती है एक्सट्रैक्शन की, जैसे हमारी हो गई स्टीम डिस्टिलेशन हो गई, तो इसको आप जानते हैं डिस्टिलेशन में भी सेम फंडा होता है, यहाँ से हम वेपर्स में कन्वर्ट करेंगे और वो कंडेंसर के थ्रू हमारा इसमें बाहर इकट्ठा हो जाता है। तो डिस्टिलेशन के थ्रू भी और हाइड्रोजन के थ्रू भी हम क्या कर सकते हैं, एक्सट्रैक्शन अपनी कर सकते हैं। स्टीम में हम क्या करेंगे, स्टीम के थ्रू इसको गर्म करते हैं और हाइड्रो में हम पानी का यूज़ करेंगे, उसके थ्रू हम सारा काम करते हैं। अब इसकी कुछ हमारी मॉडर्न मेथड भी थी, तो मैंने सिर्फ यहाँ पर एक cover किया है और उससे आप समझ जाओगे, बाकी देखते हैं क्या होता है कैसे। तो ये जो हमारी माइक्रोवेव है, पहले समझो इसमें होता क्या रहा है। तो यहाँ पर जो हमारी एक्सट्रैक्शन हो रही है वो हमारी माइक्रोवेव की हेल्प से हो रही है। अब जो माइक्रोवेव है वो हमारी क्या है, वो नॉन आयोनाइजिंग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, यानी कि एक तरह से हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक थ्रू हमारी निकाली जा रही है। अब इनकी फ्रीक्वेंसी लगभग तीन सौ मेगा हर्ट्ज से हमारी थ्री हंड्रेड गीगा हर्ट्ज तक लगभग होती है। आप समझो प्रोसीजर कि आखिर ये हमारी काम कैसे करती है। तो ये जो हमारे होते हैं ये हमारे क्या करते हैं, यहाँ पर आपको दिख जाएगा इस तरह का अपरेटस पूरा का पूरा ये दिख जाएगा। तो ये हमारा माइक्रोवेव है पूरा पूरा, और इसमें हमने क्या किया, अपना राउंड बॉटम फ्लास्क यहाँ पे रख दिया। अब क्या करेंगे, जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं ये क्या करेगा, इसके अंदर हाई टेम्परेचर को एकदम जनरेट करेगा, यानी कि टेम्परेचर हमारा क्या हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। जैसे ही हमारा टेम्परेचर ज़्यादा होता है, अब यहाँ पर जो हमारा प्लांट्स का एक्सट्रैक्ट है उसको हमने यहाँ पर आया, जो हमारे प्लांट मटेरियल है, तो उस प्लांट आपको पता होगा प्लांट्स हमारा लिविंग बींग्स है, तो उसके अंदर का ही तो हमें कंटेंट चाहिए। तो जैसे ही हमारे ये हाई टेम्परेचर करते हैं, ये हमारे क्या करेंगे, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वो हमारे इस सेल को क्या करेंगे, रप्चर कर देंगे, तोड़ मरोड़ देंगे। यानी कि जो हमारे यहाँ पर एक्सट्रैक्ट, जो हमारा प्लांट मटेरियल है वो हमारा तोड़ मरोड़ जाएगा और उसके अंदर का जो भी मटेरियल होगा वो हमारा इस लिक्विड में क्या हो जाएगा, डिजोल्व हो जाएगा। और उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर ये हमारे जब पूरे गर्म हो जाएंगे तो ये हमारे ऊपर क्या होंगे, एवोपरेट करेंगे। और जब हमारे ये एवोपरेट करेगा, ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर हमारा लगा कंडेंसर, इसके थ्रू क्या होगा, वो हमारा इसके अंदर आ जाएगा। अब यहाँ पर हमारे दो फेस होंगे, ऑयली और लिक्विड वाले फेस। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, उसको बड़े आराम से सेपरेट कर लेंगे और हमारा जो मेन ड्रग होगा एक्वस वाला या हमको ऑयली चाहिए वो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमको मिल जाएगा। तो इस तरह बेसिकली हमारा ये काम करता है। स्ट्रक्चर आप बना देना और दो चार बातें आप लिख देना, बड़े आराम से आप इसको कराओगे, ठीक है। चलिए, तो अब हमारा आता है मेन यहाँ पर question, Write about application of chromatography technique in the isolation, purification and identification of crude drug. तो पहले आप डाउट क्लियर करो कि आखिर आपको इसमें लिखना क्या है। तो देखो, अगर मैं सिंपल बातें बताऊं आपको कि इसकी एप्लीकेशन क्या है, तो एप्लीकेशन का बेसिकली फंडा होता है कि आखिर इसका यूज़ क्या है। तो यूजेस में देखा जाए तो ये क्वेश्चन में या हमारे सिलेबस में ही दे रखा है कि हमारा आइसोलेट करता है, प्योरीफाई करता है और आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है क्रूड ड्रग की। लेकिन इतने से आपका काम चलने वाला नहीं है, क्योंकि अगर आप इतना लिखोगे, एक दो एग्जाम्पल दे दोगे, तब भी वो हमारा फाइव मार्क्स के अकॉर्डिंग हो जाएगा, सेवन के अकॉर्डिंग भी फिल नहीं होगा। तो हमको क्या चाहिए कि ये हमारा पूरा का पूरा टेन मार्क्स के अकॉर्डिंग आए, क्योंकि ये दस मार्क्स में ही जो है इस क्वेश्चन को बार बार देखा गया है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको यहाँ पर जो भी हमारी टेक्निक है वो तो आपको लिखनी है, उसकी एप्लीकेशन भी आपको लिखनी है, लेकिन इस एप्लीकेशन के लिए हम जिन टाइप्स का या जिन चीज़ों का यूज़ करते हैं आपको उसके बारे में भी लिखना पड़ेगा। जैसे हमारी टीएलसी हो गई, एचपीटीएलसी हो गई या एचपीएलसी हो गई। तो ये जो हमारी टेक्निक्स हैं ये हमारी क्रोमेटोग्राफी की हैं और इनके बारे में भी आपको जो है यहाँ पर लिखना पड़ेगा और इनका प्रोसीजर भी लिखना पड़ेगा। सभी का नहीं तो कम से कम एक दो का प्रोसीजर तो आपको लिखना पड़ेगा। अब एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ये जो हमारी चीज़ें है ना, ये एग्जाम में डायरेक्टली भी पूछी गई हैं। अगर आप देखोगे कभी उठा के तो आपसे कई बार जो है थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी के ऊपर डायरेक्टली क्वेश्चन आया है, या कई बार आपको एचपीटीएलसी या एचपीएलसी के बारे में भी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया है। इसलिए ये चीज़ हमारी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो हम आज की यहाँ पर जो है पूरा ही cover करने वाले हैं अच्छे से। तो सबसे पहले समझो कि आखिर क्रोमेटोग्राफी हमारी होती क्या है। तो डेफिनेशन तो इसकी आप यहाँ से बना के लिख सकते हो कि इसकी एप्लीकेशन पूछी है तो लिख सकते हैं कि it is a technique which are use in the isolation, यहाँ पे प्योरीफिकेशन, फिर यहाँ पर identification of a crude drug, यानी कि ये किसी भी क्रूड ड्रग की उसको आइसोलेट करने की हेल्प करता है, यानी कि सेपरेट करने में हेल्प करता है। प्योरीफाई यानी कि उसको सेपरेट करके अलग करेगा, बस प्योरीफाई भी यही हो गया। बाकी इसको आइडेंटिफाई यानी कि वो ड्रग एक्चुअल में कौन सा है उसको आइडेंटिफिकेशन में भी हेल्प करता है। तो ये बेसिकली हमारा इसका मेन फंडा होता है। बाकी अगर और इसको डिफाइन करोगे तो कर सकते हैं कि it is a purification technique, यानी कि एक प्योरीफिकेशन टेक्निक है। इसमें हम क्या कर रहे हैं कि अपने कोई भी कंपोनेंट है उसको पहले हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं, then हम क्या कर रहे हैं उसको हम सेपरेट कर लेते हैं किसी भी मिक्सचर से। तो यही हमारा क्या कहलाता है, क्रोमेटोग्राफी कहलाती है।
तो आप समझो बेसिक एग्जांपल लेट करो, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक सर्कल और इसके अंदर हमारे अलग अलग तरह कलर के क्या है छोटे छोटे सर्कल बने हुए हैं। ये ब्लैक है और ये हमारा क्या है, पेंसिल से बना हुआ है, ये रेड है, ये हमारा ब्लू है और ये हमारा ऑरेंज है स्पार्कल वाला, और ये हमारा अलग ही कलर है, थोड़ा सा स्किन कलर जैसा। तो यहाँ पर आपको अलग अलग चीज़ें यहाँ पर दिख रही होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम इनको इनके बेस पर, यानी कि हमने यहाँ पहले इसको आइडेंटिफाई किया कि कौन हमारा क्या है। अब देखो ये तो हमारी क्लियर, तो हमने पहचान लिया कि हाँ ये हमारा रेड कलर है, ये हमारा ब्लैक कलर है, लेकिन यहाँ पर जो चीज़ें होंगी ड्रग का वो हमको दिखता तो है नहीं, तो उसको हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, तो वो हम आगे डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो ये चीज़ हमारी होती है। दूसरी क्या करेंगे, जैसे ही हमने इसको पहचान लिया then हम इसको आइसोलेट करेंगे, मतलब यहाँ पर हम क्या करेंगे, मान लो ये हमने ब्लैक वाला पहचान लिया, फिर हम क्या करें इसको यहाँ पर बाहर निकाल रहे हैं। तो ये हमारे यहाँ पर क्या कहलाती है, सेपरेशन, या फिर हम बोल सकते हैं इसको आइसोलेशन बोल सकते हैं। तो ये सारे ही सारे काम हम क्या करते हैं, इसी क्रोमेटोग्राफी के अंदर करते हैं। तो अब समझो इसका बेसिक प्रिंसिपल कि आखिर ये हमारा किस चीज़ पे बेस करता है। तो पहली बात ये कि इसमें हमारे होते हैं दो मेन कंपोनेंट, पहला हमारा इसमें होता है स्टेशनरी फेज और दूसरा हमारा होता है मोबाइल फेज। देखो एक चीज़ आप समझ लो, अगर आपको अभी क्लियर नहीं हो रहा होगा, जब हम इसके एग्जाम्पल आगे देखेंगे ना तो उसको और इसको जब आप कंबाइन करेंगे तो आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। तो बस अभी आप देखते जाओ, समझते जाओ क्या हो रहा है, कैसे आगे आपका एकदम डाउट क्लियर हो जाएगा। तो पहले हमें इसमें दो कंपोनेंट होते हैं, एक हमारा होता है स्टेशनरी फेज, एक होता है मोबाइल फेज। स्टेशनरी आप नाम से समझ रहे हो कि ये हमारी वो चीज़ होगी जो हमारी मूव नहीं करेगी, किसी एक जगह हमारी प्रेजेंट रहती है। सेकंड हमारा होता है मोबाइल फेज या मोबाइल फेज, मतलब क्या है, मूव करने वाला है, यानी कि मूवेबल है, यानी कि ये हमारी वो चीज़ होगी जो हमारी क्या करेगी, मूवमेंट क्रिएट करेगी, यानी कि मूव करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्टेशनरी फेज है वो हमारा एक लार्ज सरफेस एरिया वाला होता है और ये हमारा सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है। लिक्विड हमारा आगे बता दूंगा कहाँ से क्या होता है। और जो मोबाइल फेज है वो हमारा लिक्विड हो सकता है, गैस, क्योंकि इसको मूवमेंट करना है तो सॉलिड तो होगा नहीं, या तो लिक्विड होगा या फिर होगा गैस होगा। अब समझो आप बेसिक फंडा कि ये चीज़ हमारी काम कैसे करती है। तो अब जो है मैं इसका लाइव आपको समझाने वाला हूँ, लाइव देखिए कैसे होगा क्या। तो देखो लेट करो कि ये हमारा एक क्या होगा, स्टेशनरी फेज। अब स्टेशनरी क्यों है, मान लो ये हमारा कहीं भी मूव नहीं करेगा, अब ये एक तरह से सॉलिड भी हो सकता है, तो भाई हमारा क्या है, एक सॉलिड है स्टेशनरी फेज। अब हमको सबसे पहले करना क्या होता है कि जो भी हमारा क्या होता है सैंपल, जिसको हमें क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है या सेपरेट करना है, उसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पर उसको एक स्पॉट बना लेंगे। तो मान लो यहाँ पर हमने क्या किया, एक ऐसा क्या हो गया, इसका स्पॉट बना लिया। अब देखो यहाँ पर इतना कुछ है नहीं, तो मैंने केवल एक ब्लैक कलर से स्पॉट बनाया। तो जो हमारा एक्चुअल में जो हमारा सैंपल होता है उसमें ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर कलर का ले लो तो उसमें केवल एक चीज़ नहीं होगी, उसमें तीन चार तरह के कलर होंगे, या अगर आप कोई भी कंपाउंड का लोगे तो उसमें भी हमारी दो चार चीज़ें देखने को मिलेगी। तो यहाँ हमारा क्या है, सिंपल हमने केवल एक ही यहाँ स्पॉट बनाया हुआ है। तो अब होता क्या है कि देखो एक हमारा होता है स्टेशनरी फेज, आपको ये दिख गया होगा, एक हमारा होता है सैंपल जो हमने यहाँ लगा दिया, और एक हमारा होता है मोबाइल फेज। तो मोबाइल फेज में हमारा सॉल्वेंट वगैरह आता है। तो यहाँ पर देखो हमारा ये हो गया छोटा सा कंटेनर और इसमें हमने पानी को भर लिया, और वो हमारा कैसे काम करेगा, एज अ मोबाइल फेज, क्योंकि वो क्या होने वाला है, इसके ऊपर बहने वाला है। तो वैसे तो हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो हम इसको डिप कर दें इसके अंदर, जो हमारा होता है डिप तो यहाँ हो नहीं पाएगा। तो एक और ऑप्शन होता है कि हम इसको इल्यूट कर दें। इल्यूट का मतलब होता है हम पूरा का पूरा क्या कर दें, इसको भिगो दें। तो हम क्या करने वाले, अभी हम जो भी हमारा ये पूरा है वो हम इसके ऊपर डालने वाले हैं, और जब हम इसके ऊपर ये डाल देंगे यहाँ पर, पूरा नहीं हुआ, हम क्या करते हैं इसको मतलब जब मूव करते हैं ना तो पूरा का पूरा हमारे ये इस तरह से क्या होगा, पूरा इसके ऊपर मूव करता है। अब देखो यहाँ पर आपको एक चीज़ दिख रही होगी, जब ये मूव कर रहा है तो इसके साथ में देखो यहाँ पे ब्लू कलर का जो हमारा ये कंपाउंड है वो हमारा ऊपर क्या कर रहा है, इस मोबाइल फेस के साथ में क्या कर रहा है, ऊपर मूव कर रहा है। आपको हल्का सा दिख रहा होगा, आपको दिखाने के लिए हमने इसको पूरा ही डिप कर दिया जहाँ पर। तो देखो यहाँ पर अब आपको दिख रहा होगा इजीली कि यहाँ पर देखो जो ब्लू कलर है वो हमारा यहाँ तक जा रहा है, एक पार्ट हमारा यहाँ तक जा रहा है और थोड़ा थोड़ा हमारा ये यहाँ तक जा रहा है। तो इसी तरह का कुछ हमारा होता है ये रियल में जब हम इसको करते हैं पूरा, तो यहाँ पर ये जो अंदर की हमारी प्लेट होती है ये हमारी पूरी स्टेशनरी फेस होती है, ये सैंपल हमारा होता है और जो हमने ऊपर से डाला वो हमारा होता है मोबाइल फेस। तो जब हम इसको यहाँ पर अप्लाई करते हैं तो यहाँ से हमारे जो भी सबस्टांस होते हैं वो हमारे ऊपर की तरफ मूव करते हैं। अब यहाँ पर जो भी इसके अंदर के होंगे, मान लो इसके अंदर हमारी चार चीज़ें प्रेजेंट है तो हमारे ये अलग अलग तरीके से मूव करेगा। मान लो ये हमारा यहाँ तक मूव किया, एक हमारा यहाँ तक मूव करेगा, यहाँ तक मूव करेगा, तो इस तरह ये अलग अलग ट्रैवल करते हैं। अब ये ट्रैवल हमारे दो चीज़ों पे करते हैं। एक हमारा होता है इनकी ट्रैवल करने की जो मतलब ऊपर ये मूव कर रहे हैं ना, अब वर्ड डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो इनकी एफिनिटी होती है। अब एफिनिटी मतलब समझो ये जो हमारा स्टेशनरी फेस है इसके साथ एफिनिटी को देखा जाता है। अब मान लो कोई कंपाउंड हमारे यहाँ पर लगा हुआ है, उसकी एफिनिटी अगर हमारी स्टेशनरी फेस के साथ ज़्यादा होगा, मतलब वो इसके साथ चिपकेगा ज़्यादा, और जब इसके साथ ज़्यादा अटैच होगा तो भाई ऊपर कम जाएगा, तो जिसकी एफिनिटी ज़्यादा होगी वो हमारे इस पर क्या होगा, कम मूव करेगा, जिसकी एफिनिटी इस स्टेशनरी के साथ कम होगी वो हमारे इस पर क्या करेगा, ज़्यादा मूव करेगा। तो इसी प्रिंसिपल पर हमारा फिक्स होता है ये पूरा क्रोमेटोग्राफी कि यहाँ पर जैसे ही हम क्या करते हैं इसको मूव कराते हैं, हमारे ये जो अलग अलग कलर्स होंगे या अलग अलग जो कंपाउंड्स होंगे वो हमारे अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करेंगे, कोई हमारा यहाँ तक करेगा, कोई यहाँ तक करेगा, कोई यहाँ तक करेगा, तो ये अलग अलग हमारे मूव करते हैं। अब हम क्या करेंगे, सिर्फ इनको यहाँ से यहाँ तक की ये जो वैल्यू होगी इसको हम कैलकुलेट करेंगे और इस वैल्यू को हम बोलते हैं आर एफ वैल्यू, जो मैं आगे आपको बता दूंगा। तो बस हमको क्या करना है, इस वैल्यू को कैलकुलेट करना है। अब मान लो अगर हमें इसकी क्वालिटी को चेक करना है तो जो हमारा स्टैंडर्ड वाला होगा उस स्टैंडर्ड के साथ क्या करेंगे, हम इस आर एफ वैल्यू जो टेस्ट की निकाली है उसकी और इस स्टैंडर्ड की आर एफ वैल्यू को कंपेयर कर लेंगे तो हमको पता चल जाएगा। बाकी अगर हमें पता लगाना है कौन सा कैसे है तो यहाँ पर वैसे हर एक की आर एफ वैल्यू यानी कि रिटेंशन फैक्टर हमारा फिक्स होता है, उसी के बेस पर हम यहाँ पता लगा लेते हैं। बाकी यहाँ पर जो हमारे कंपाउंड कितने हैं वो हमको कैसे पता लगा, तो जितने भी कंपाउंड्स होंगे उन सबका कहीं ना कहीं माइनर सा सही लेकिन डिफरेंस जरूर होता है। तो यहाँ पर अलग अलग डिफरेंस पे क्या होंगे, हमारे कंपाउंड मूव करेंगे, कोई हमारा यहाँ तक करेगा, कोई यहाँ तक करेगा, कोई यहाँ तक। तो इस तरह हमें पता लग जाएंगे कि ये सैंपल में हमारा कौन सा कंपाउंड यहाँ पर प्रेजेंट है। और बाकी हम यहाँ पर कलर कलर वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं, तो कलर के माध्यम से हम पता लगा सकते हैं कि कौन सा कंपाउंड हमारा कैसा है। तो I hope आप लोगों को थोड़ा बहुत ही सही लिटिल आपने देखा होगा तो आपको थोड़ा बहुत ही सही लेकिन क्लियर हुआ होगा कि एक्चुअल में हमारी ये क्या होती है। बाकी जब हम इसके अंदर के पार्ट को समझेंगे तो आपको ये बड़े ही आराम से आराम से क्लियर हो जाएगा। बाकी और देख लो यहाँ थोड़ा सा आपको क्लियरली ये मूव कर रहा है ऐसे करके, देखो ये कलर हमारे आगे मूव कर रहे हैं। तो इसी तरह हमारे क्या होते हैं, ये अपनी मूव कैंट करते हैं ऊपर नीचे, और यहाँ पर तो ये पानी था और थोड़ा कागज़ था इसलिए वैसा, बाकी वो स्लाइड्स के ऊपर होता है सिलिका जेल वगैरह की लेयर पे, तो बहुत ज़्यादा अच्छे से ये चीज़ हमारी हो जाती है।
तो अब आपका जो है यहाँ पर बेसिक प्रिंसिपल एकदम क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम पता करते हैं क्या। तो आपका जब भी ये क्वेश्चन आएगा आपको ये बातें लिखनी है, क्रोमेटोग्राफी क्या है कैसे, और इसका बेसिक प्रिंसिपल भी आपको लिखना पड़ेगा, लेकिन ये एक्सपेरिमेंट करके नहीं दिखाना। अब बात करते हैं हम इसकी एप्लीकेशन की। तो ये हमारा वैसे मेन है, लेकिन ये इतने में निबट जाता है। अब आप इतने में लिखोगे तो भाई पूरे मार्क्स तो मिलेंगे नहीं। तो जो हमारा एप्लीकेशन है उसमें मेन वही एप्लीकेशन लिखनी है जो आपके क्वेश्चन में दी गई है कि हम इसको आइडेंटिफिकेशन में यूज़ करते हैं किसी भी कंपाउंड को, फिर इसके बाद उसको आइसोलेट करने में हेल्प करते हैं, ये हमारी चीज़ें हो गई। उसके बाद यहाँ पर उसकी क्वांटिटी को पता करने में हेल्प करती है, उसके बाद ये उसकी क्वालिटी में पता करने में हेल्प करती है, और सबसे इंपॉर्टेंट वो हमारी उसकी प्योरिटी करने में हेल्प करती है। तो ये पाँच पॉइंट हैं और इनको भी आपको लिख के जरूर आना है। और जो हमारा सिलेबस में दिया था आइडेंटिफिकेशन, आइसोलेशन, उसमें हेल्प करेगा, एनालिसिस में हेल्प करेगा और प्योरिफिकेशन में। तो वही सारी चीज़ें हैं जो हमारी पहले हम पढ़ चुके हैं, उन्हीं सब में जो है इसका रोल देखने को मिलता है। अब यहाँ पर आपके लिए जो लिखना पड़ेगा क्वेश्चन में, वो क्या लिखना पड़ेगा कि जो हमारी ये चीज़ें थी ये हम कुछ टेक्निक की मदद से कर रहे थे, यानी कि जहाँ पे आपने आइसोलेशन किया या यहाँ पे आपने क्वालिटी या क्वांटिटेटिव टेस्ट किया, वो आपने कैसे किया, तो उसके लिए आपको कुछ टेक्निक का यूज़ करना पड़ा। तो वो यहाँ पर बेसिकली क्या है, एक है पेपर क्रोमेटोग्राफी, एक है टी एल सी यानी कि थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी, फिर आती है एच पी एल सी यानी कि high pressure liquid chromatography, then आती है एच पी टी एल सी यानी कि high pressure thin layer chromatography. यहाँ पर प्रेशर की जगह आपको बहुत जगह परफॉर्मेंस भी लिखा मिलेगा, तो कंफ्यूज मत हो, दोनों ही एक ही बात होती है। देन हमारा पांचवें पे आता है कॉलम क्रोमेटोग्राफी। तो ये कुछ हमारी क्रोमेटोग्राफी है जिनका यूज करके हम क्या करते हैं, यहाँ पर अपनी ये जो हमारी एप्लीकेशन है इसको परफॉर्म करते हैं। तो इसके लिए अगर आपका लॉन्ग में आता है टेन मार्क्स में, तो आपको इसके लिए इसमें से एक दो तो कम से कम डिफाइन करनी पड़ेंगी। तो टीएलसी वाली सबसे अच्छी, सिंपल और सबसे बेस्ट है, सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली है। तो आप इसको यहाँ पर पूरी ही डिटेल्स में बना सकते हो, क्योंकि एग्जाम में भी कई बार जो है डायरेक्टली भी इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है। तो सबसे पहले समझते हैं हम पेपर क्रोमेटोग्राफी के बारे में। तो जैसे जो मैंने आपको अभी करके दिखाई वो बेसिकली हमारी पेपर क्रोमेटोग्राफी ही थी। इसमें हम क्या करते हैं, अपना कोई भी पेपर लेते हैं व्हाइट वाला, उसमें हम एक बीच में इंक का वो बनाते हैं, कोई भी इंक वगैरह लगा देते हैं। देन हम इसको यहाँ पानी का पूरा फेस लेते हैं, इसको जैसे डिप करेंगे, पानी हमारा कैपिलरी मेथड यानी कि जो वाटर का ये हमारा ये फिल्टर पेपर जो होगा वो पानी को ऊपर सोकेगा, ऊपर जब ये इस पर मूव करेगा तो इसके साथ में ये चीज़ भी हमारी मूव करती है इंक। तो जब हमारी इंक यहाँ ऊपर मूव करती है तो यहाँ अलग अलग हमको मिल जाते हैं। तो इसमें जो होगा हम इसको आर एफ वैल्यू को कैलकुलेट कर लेंगे या जो भी फंडा होगा हम यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं। तो ये बेसिकली सिंपल हमारी थी पेपर क्रोमेटोग्राफी वाली। अब आती है हमारी थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। तो इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम किसी भी चीज़ की क्वालिटी को पता करते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया स्टैंडर्ड के साथ कंपेयर करके, तो हम यहाँ पर इसकी क्वालिटी को पता करते हैं। बाकी क्वांटिटी भी हम मेजर कर सकते हैं उसके मतलब बेस पे कि कितना है कैसे है, और बाकी आइडेंटिफाई तो हम करेंगे ही करेंगे। तो ये बेसिकली हमारे इस चीज़ में हेल्प करती है, ठीक है। बाकी देखा जाए तो ये हमारी पेपर क्रोमेटोग्राफी की तरह लगभग लगभग सेम होती है। आप समझो कैसे, तो यहाँ पर इसमें होता है स्टेशनरी फेस जो हमारा मोस्टली जो है सिलिका जेल का बना होता है, बाकी एल्यूमिना और सेल्यूलोज का भी होता है, और ये हमारा एड्सॉर्बेंट के सिद्धांत पे काम करती है। अब ये मैं आगे आपको क्लियर करूंगा, बाकी इसका जो प्रोसीजर है वो आप देख लेना, मैं नोट्स लिख डाल दूंगा। बाकी इससे समझो सारी की सारी कहानी।
तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम लेते हैं ग्लास स्लाइड। ये हमने ले ली, सारा सिंपल, मतलब जो स्लाइड नॉर्मल होती है जिस पर ब्लड वगैरह चेक होता है वही वाली आपके लैब वगैरह में भी होगी, ये हमने ले लिया। फिर क्या करते हैं, हम इस पर सिलिका जेल को मतलब पूरा सा इसको पतली लेयर को, यानी कि इसको बहुत ही पतली लेयर को क्या करते हैं, हम इसके ऊपर स्प्रेड करते हैं, बहुत ही माइनर पतली करते हैं। पतली करेंगे तभी ये हमारा एज अ एड्जॉर्बेंट की तरह काम करेगा। अगर ये मोटी हो गई तो ये हमारा एब्जॉर्ब करेगा चीज़ों को। अब यहाँ पर फंडा समझो मतलब होता क्या है, तो देखो मान लो अगर ये चीज़ हमारी कोई भी है, कोई भी एक मतलब कोई भी पार्टिकल है, अब यहाँ पर हमने पानी की बूंदें डाली, अब जो पानी हमारा ड्रॉप्स है अगर वो इसके अंदर चली गई तो ये प्रोसेस हमारी एब्जॉर्बेशन कहलाती है, यानी कि इसके अंदर आ गई। और अगर ये हमारी सिर्फ इसके ऊपर ही रह रह गई तो ये हमारी कहलाती है एड्जॉर्बेंट, यानी कि ये इसके सरफेस पे हमारी लगी हुई है, अंदर नहीं आ रही है, तो ये हमारी कहलाती है एड्जॉर्बेंट। तो जो हमारा ये वाला फंडा है ना, ये हमारा इसी एड्जॉर्बेंट पे काम करता है। अब कैसे करेगा वो आगे आपको समझा दूंगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सिलिका को इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे। जब पूरा स्प्रेड हो जाता है देन हम इसको जो है सुखाने के लिए रखेंगे, ड्राई करेंगे। और उसके बाद हमारी एक सूखी हुई यानी कि ड्राई एक सिलिका की पतली सी स्लाइड लेयर बन जाती है स्लाइड के ऊपर। तो ये हमारा पूरा तैयार हो जाता है सिलिका जेल की प्लेट। अब जैसे हमारी ये तैयार हो जाती है, हम इसके एक सेंटीमीटर नीचे और एक सेंटीमीटर लगभग ऊपर हम क्या करेंगे, दो इस तरह की लाइन खींच लेंगे। फिर हम क्या करते हैं, यहाँ पर अपना जो भी हमारा ड्रग है जिसको हमें एक्सट्रैक्ट करना है या जिसकी हमें आइडेंटिफाई वगैरह जो भी करना है, उसको हम यहाँ पर इस तरह से लगा देते हैं। और जब हम यहाँ पर इसका एक छोटा सा स्पॉट लगाते हैं, उसके बाद क्या करेंगे, हम इसको डिप, दो ऑप्शन है हमारे पास, पहला हम करेंगे इसको डिप कर देते हैं। तो डिप करने के लिए क्या करेंगे, मान लो हमारे पास ये इस तरह का कोई भी वो है और यहाँ पर यहाँ तक जो है इस वाले तक, इससे थोड़ा सा नीचे तक होता है हमारा, ये हमारा मतलब डूबता नहीं है इसमें, यहाँ तक होता है करीब। तो ये हमारा पूरा का पूरा क्या होता है, मोबाइल फेस होता है। मोबाइल फेस मतलब जो हमारा सॉल्वेंट है एक्चुअल में वो, तो वो सॉल्वेंट हमारा इसमें फिल होता है। और जैसे ही हमारे इसमें डिप करेगा कैपिलरी मेथड के थ्रू ये चीज़ हमारी इसमें मूव करेगी ऊपर। और जब ये चीज़ हमारी ऊपर मूव करती है तो जो भी इसके अंदर का पार्टिकल्स होगा वो हमारा क्या होगा, वो भी इस सॉल्वेंट के साथ जो हमारा ये मोबाइल फेस है इसके साथ ऊपर की तरफ क्या करेगा, मूव करेगा। अब यहाँ पर जो एड्जॉर्बेंट और एब्जॉर्बेंट का फंडा क्या था कि अगर मान लो यहाँ पर ये एब्जॉर्ब हो जाए तो ये सिलिका जेल के अंदर मिल जाएगा, देन हमको कुछ भी पता चलने वाला नहीं है। इसीलिए क्या होता है कि ये एड्जॉर्ब होता है। एड्जॉर्ब मतलब क्या है, जो हमने यहाँ स्पॉट बनाया वो हमारा इस सिलिका जेल के ऊपर रख गया है एक तरह से, इसके अंदर घुसेगा नहीं, इसके ऊपर रखा है। अब वो इसके ऊपर क्या करेगा, मूवमेंट भी करेगा। तो वही हमारा यहाँ पर है कि जैसे ही हम इसको करते हैं हमारा लिक्विड ये ऊपर जाएगा, और जब ये इसके ऊपर जाएगा ये भी हमारा इसमें घुलता नहीं है, मतलब ऊपर ही मूव करेगा। जब ये इसके ऊपर ऊपर करेगा तो ये चीज़ हमारी क्या होंगी, ऊपर की तरफ जाने लगेंगी। और जब ये हमारे ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर अलग अलग कंपाउंड, जैसे मान लो ये हमारा खाली था, ये इस तरह का शेप है, इस तरह से, इस तरह, तो इस तरह से हमें जो है सबका यहाँ पर अलग अलग ये डायरेक्शन मिल जाता है। अब यहाँ पर हम निकालते हैं आर एफ वैल्यू। अब आर एफ वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो देखो पहले हमें ऊपर लिखना पड़ता है वो चीज़, यानी कि distance travel by individual component. अब मान लो यहाँ पर हम वैल्यू दे दें, अगर मान लो ये हमारा ए है, बी है, सी है, डी है, मान लो हमें अगर बी की निकालनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें देखना है कि यहाँ से यहाँ तक हमारा कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया हमारे बी ने, तो वो जो डिस्टेंस है वो हम यहाँ पर लिख देंगे ऊपर।
बी वाले का। देन हमको नीचे मिलता है distance travel by the solvent. अब हमारा जो सॉल्वेंट था वो एक्चुअल में हमारा कितना ऊपर मूव करके गया, तो सॉल्वेंट हमारा यहाँ तक मूव किया, यहाँ तक जितना भी करेगा उसको हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, लिख देंगे मतलब उसका डिस्टेंस, और वो हम यहाँ नीचे लगा देते हैं सॉल्वेंट वाला डिस्टेंस। और जब ये चीज़ हम लिख देते हैं उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो हमें एक रिटेंशन फैक्टर वैल्यू मिलेगी और उसी को हम यहाँ यूज़ करते हैं। अब हमको पता करनी है इसकी क्वालिटी। तो अब क्या होगा, जैसे ही हमने ये स्टैंडर्ड के साथ हम पहले से करते हैं या हमारी इंडियन फार्माकोपिया जो भी है वहाँ पर हमारी पहले से लिखी हुई है आर एफ वैल्यू, तो हम क्या करेंगे वो आर एफ वैल्यू लेंगे स्टैंडर्ड वाली, और देन हमने यहाँ पर अपनी टेस्ट वाली ली, उसको हम क्या करेंगे आपस में कंपेयर करेंगे। अगर टेस्ट वाली यहाँ तक पहुँच रही है मतलब ये हमारा काम करेगा, नहीं पहुँच रही मतलब ये चीज़ हमारी क्या होगी, थोड़ी सी डाउन हो गई। तो इस तरह हम बेसिकली निकालते हैं। अब आपने जो थर्ड यूनिट पढ़ी थी उसमें सब में क्या हो रहा था, वहाँ पर हम ऐसे दो स्पॉट लगा रहे थे, साथ में ही कर रहे थे, मतलब एक हम स्टैंडर्ड का एक टेस्ट का साथ में ही कर रहे थे और स्टैंडर्ड टेस्ट को हम इस तरह से कंपेयर कर रहे थे। तो इस तरह से हमको जो है यहाँ पर इसकी क्वालिटी जो है पता कर रही चल रही थी। तो यही हमारा बेसिकली जो है इसका सारा का सारा फंडा होता है। आई होप आप लोग ये पूरी की पूरी कहानी समझ गए होंगे। इल्यूट वाला और बता दूं, इल्यूट जैसे मैंने अभी किया था, या तो हम पूरा क्या करेंगे उसको भिगो देंगे, उसको पूरा का पूरा डिबो देंगे, या ऊपर से मान लो हमने लिक्विड डाला या नीचे से डाला, मतलब पूरा एक तरह से हमने उसको धोसा दिया है। तो अब इस इसके बाद हम देखते हैं कि वो हमारा जो था वो कितना मूव करेगा। जब उस पर ये गीला हो गया और जब ये पूरा मूव देख लेते हैं उसके बाद हम इस पर कई बार जो है हमें डिटेक्टिंग एजेंट का भी यूज़ करना पड़ता है। डिटेक्टिंग एजेंट क्या, मान लो कई बार क्या होता है मोबाइल फेस के चक्कर में ये जो हमारे होते हैं ये हमें विजिबल नहीं होते, इजीली दिखाई नहीं देते। तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक डिटेक्टिंग एजेंट का यूज़ करेंगे, उससे क्या होगा ये जो हमारे पॉइंट बने थे ये हमें ईजिली दिखने लगेंगे। तो ये हमारा बेसिकली फंडा था पूरे का पूरे टीएलसी का। कहानी यहाँ लिखी हुई है, आप बड़े आराम से इसको लिख सकते हो। सेकंड हमारा इसमें आता है एचपीएलसी, तो ये हमारा है हाई प्रेशर या परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। तो सेम हमारा उसी तरह इसमें क्या करेंगे हम, देखो यहाँ पर हमारा होता है एक स्टेशनरी फेज, वो हमारा होता है ये एचपीएलसी कॉलम जो हमारे यहाँ फिक्स होता है। अब यहाँ पर हमारा एक होता है मोबाइल फेज, तो हमारा होता है ये सॉल्वेंट, और एक हमारा होता है यहाँ पर सैंपल इंजेक्ट, तो वो हम करते हैं इस वाली जगह से। अब समझो कहानी कैसे क्या होती है। सबसे पहले ये हमारा दिख रहा है, यहाँ पर हम इस सॉल्वेंट को भरते हैं, इसमें थोड़ा सा हीट प्रोवाइड करेंगे, ये हमारे यहाँ पर मूव करेगा। जैसे ये यहाँ पर आता है, यहाँ लगी होती है पंप, तो पंप क्या करती है प्रेशर के साथ यहाँ से इस वाले सॉल्वेंट को फॉरवर्ड करेगी, आगे बढ़ाएगी। अब यहाँ पर ये जो जगह है ना, यहाँ पर जैसे ये पहुँचता है, यहाँ पर हम डालते हैं सैंपल को। अब सैंपल इसके साथ मोबाइल फेस के साथ यहाँ पर मिल जाएगा अच्छे से और ये एक्सट्रैक्ट हमारे टूटने लगेंगे। फिर वो हमारे यहाँ से इसके साथ मूव करेगा और जब मूव करेगा तो ये एचपीएलसी जो कॉलम है यहाँ पर क्या होगा, हमारी इस मूवमेंट को हम देख सकते हैं बड़े आराम से क्या होगा कैसे होगा। तो ये जो मूवमेंट है इस मूवमेंट को यहाँ पर डिटेक्ट करेगा हमारा डिटेक्टर, और वो डिटेक्टर क्या करेगा, यहाँ पर जो भी हमारे कंप्यूटर लगा होता है उस कंप्यूटर पर इस पूरे के पूरे डाटा को शो कर देता है कि यहाँ पर कितने कंपाउंड है, कैसे कंपाउंड है, कौन सा कंपाउंड है, कितना मूवमेंट है, ये सारा का सारा फंडा हमारे यहाँ दिख जाता है। तो जो हमने पहले देखा वो हमारे मतलब ऐसे ही थे, लेबोरेटरी वगैरह में कर रहे थे, ये भी हमारे लैब में होता है, लेकिन ये हमारा कंप्यूटराइज होगा, मतलब कंप्यूटर की मदद से हम यहाँ देखते हैं तो ये हमारा काफ़ी ज़्यादा, इसीलिए यहाँ पर वर्ड जुड़ा है हाई परफॉर्मेंस, मतलब ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है, हमको एक एक चीज़ क्लैरिफाई हो जाती है।
तो ये बेसिकली हमारा फंडा होता है और जो यहाँ से बचा हुआ रेजिड्यू या वेस्ट होगा वो हमारा इसमें बाहर निकल जाता है। तो ये सिंपल था फंडा था, यहाँ आप स्ट्रक्चर याद कर लो और कहानी आप बना के लिख दोगे जो मैंने आपको समझाई। यहाँ लिया सॉल्वेंट, थोड़ा सा हीट और करेंगे यहाँ तभी तो ये उड़ेगा, वेपर्स की तरह उड़ा, यहाँ पहुँचा, पंप ने क्या किया, इसको यहाँ से पंप किया, पंप करेगा, यहाँ हम क्या करेंगे इसको इंजेक्ट कर देंगे और ये इसके साथ क्या करेगा, यहाँ से मूव करेगा आगे फॉरवर्ड जाएगा और एचपीएलसी कॉलम में हमको जो भी इसकी डिटेक्शन होगी वो हमारी यहाँ दिख जाएगी। फिर डिटेक्टर क्या करेगा, कंप्यूटर पर जो भी इसका डाटा होगा वो रिप्रेजेंट कर देगा, हम उसको देख के एनालाइज कर लेंगे और जो बचा हुआ वेस्ट होगा वो हमारा यहाँ बाहर निकल जाएगा। तो ये था बेसिकली हमारा एचपीएलसी वाला। अब नोट्स वही मैं कह रहा नोट्स वगैरह इसके नहीं लिख पाए हैं तो आप यहाँ से इसको समझ लो और स्ट्रक्चर बना लो और आराम से कर सकते हो। फिर थर्ड हमारे यहाँ पर आता है एचपीटीएलसी। तो ये हमारा सेम देखो high performance thin layer chromatography. अब समझो क्या है, तो ये हमारा एक तरह से दोनों चीज़ों को मिला दिया, यानी कि एक चीज़ देखी गई, ये हमारा परफॉर्मेंस अच्छी दे रहा था, लेकिन जो टीएलसी वाला मेथड था ना वो भी हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव था। तो इन दोनों को मिलाकर हमारा बना है हाई परफॉर्मेंस या प्रेशर थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। अब इसमें होता क्या है कि यहाँ पर जो भी प्रिंसिपल पूरा फंडा है वो हमारा इसी थिन लेयर वाला चलेगा। तो अब बात आती है कि हाई परफॉर्मेंस कहाँ पे आया, तो जो हमारे ये पूरा फंडा था ना थिन लेयर वाला, इसको क्या करेंगे कि इसका जो एनालाइज कर रहे थे, मतलब जो हम बाद में देखने का काम कर रहे थे, वो हम यहाँ पर इन कंप्यूटर या जो भी हमारे स्कैनर होते हैं उनके थ्रू हम यहाँ करते हैं। तो बस इतना सा फंडा हुआ है कि हमने यहाँ मॉडर्न टेक्निक और जो कन्वेंस उन दोनों को मिला दिया और इस तरह हमारा बनता है एचपीटीएलसी। यहाँ पर इसकी बातें लिखी हैं, प्रोसीजर यहाँ पे लिखा है। बाकी एक जो इसका स्टेप है वो मैं यहाँ पर नोट्स में अटैच कर दूंगा, उसको आप चेकआउट कर लेना कि जैसे हमारे ये मूव करता है एंड में जो हमारी स्कैनिंग वगैरह होती है वो हमारी इसी के थ्रू होती है, जो हमारे स्कैनर वगैरह होते हैं उसके थ्रू होती है। तो यही था बेसिकली फंडा। अब यहाँ पर जब आप भी इसको लिखोगे तो आप इनका यहाँ पर लिख जरूर देना, मतलब मतलब कि अगर ये क्वेश्चन हमारा 10 में आता है तो आप इसका इंट्रो लिख देना पूरा का पूरा, उसके बाद यहाँ पर आप इसकी एप्लीकेशन के नाम पर ये चीज़ लिख देना और फिर ये लिख देना कि जो हमारी ये प्रोसेस पर्पज है, जो हमारी एप्लीकेशन है उसको करने के लिए हमारे कुछ सेवरल टेक्निक्स होती हैं, तो यहाँ पर आपको कुछ टेक्निक्स दिख जाएंगी, तो आप यहाँ से 2 से 4 टेक्निक को डिफाइन कर देना। और मेरा मानना है कि आप यहाँ पर T L C, H P L C और ये तीनों को बड़े अच्छे से कर लो, क्योंकि ये कई बार जो है डायरेक्टली जो है क्वेश्चन में पूछी गई है, तो आप इनमें से एक दो को कर देना और इससे क्या होगा आपका क्वेश्चन एकदम 10 के अकॉर्डिंग हो जाएगा। ये तो ज़्यादा हो गया, मैंने सारी करके दिखा दी ना, क्योंकि 5 में अलग से आ सकती हैं, 5 7 मार्क्स में, तो आप इनको ना बस आप जो है टीएलसी या एक दो को आप करके दिखा देना, आपका जो क्वेश्चन है वो एकदम कंप्लीट हो जाएगा। बाकी यहाँ एक रह गई है कॉलम क्रोमेटोग्राफी, तो ये हमारी सिंपल होती है, हम इस तरह से मतलब पूरी हमारी एक तरह से कॉलम होता है, वहाँ पर हम यहाँ पे अलग अलग चीज़ें फिल कर देते हैं, ऊपर से हम यहाँ मोबाइल फेस डालेंगे और यहाँ हमारा होता है एक्सटेंसिव वे, तो यहाँ से हमारा इल्यूट करेंगे, यहाँ बीच में ड्रग भी भर देते हैं, तो सारा का सारा हमारा बाहर निकल जाता है। तो लगभग ये हमारा कुछ परकोलेशन की प्रोसेस से मिलता जुलता था, मैंने यहाँ नहीं करवाया, आप चाहो तो देख लेना। बाकी ये हमारा आज की वीडियो में इतना ही था, लेकिन अगर आप लोगों से मतलब ये रिक्वेस्ट है कि जो हमारा स्पेक्ट्रोस्कोपी वाला है वो आपको करना जरूर है, चाहे आप कैसे भी करो, क्योंकि बहुत चांस है, देखो 2 साल से पिछली बार हर बार जो है क्रोमेटोग्राफी आ रहा है, तो इसके आने के भी चांस है। तो आपको करना क्या होगा, देखो अगर ये इसकी जगह आ जाता है तो सबसे पहली बात है आपको स्पेक्ट्रोस्कोपी का जो भी मतलब इसका वो होगा इंट्रो वगैरह होगा वो आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा इसकी जगह पे। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी एक्चुअल में क्या होता है, बेसिक आप समझ लो कि देखो स्पेक्ट्रोस्कोपी का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर हमारे जो भी वेव्स वगैरह होती हैं, रेडिएशन होते हैं, उसको हम यहाँ बनाते हैं। कैसे, मान लो ये हमारा एक तरह से कोई भी कंपाउंड है, तो अगर यहाँ से कोई भी हम रेडिएशन वगैरह पास करते हैं तो वो रेडिएशन क्या होगी, इस पर टकराएगी, तो पहले इसमें क्या होगी, वो एब्जॉर्ब होगी, और एब्जॉर्ब होने के बाद क्या होगा, वो इसको इमिट करेगा, यानी कि इसको बाहर निकालेगा। तो हर कोई भी हमारे जो कंपाउंड होता है ना, उस हर एक कंपाउंड की यहाँ पर एबिलिटी अलग होती है, यानी कि उसकी जो ये एब्जॉर्ब हो रही थी वो भी हमारी अलग होगी, और जो वो ये इमिट कर रहा था ना वो भी अलग होती है। तो बस इसी एब्जॉर्बेंट और इमिटेंस के बेस पर हम समझते हैं कि जो हमारा कंपाउंड है वो हमारा कौन सा है, और इसमें मतलब कौन सा है, यानी कि हम इसी तरह से इसको आइडेंटिफाई करते हैं। और इसको हम क्या करेंगे, कुछ हमारी जैसे यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी आईआर होती है, उनके थ्रू हमारा कंपाउंड कितना प्रेजेंट था उसकी क्वांटिटी को भी हम मेजर करते हैं। क्वांटिटी मतलब ज़्यादा अगर ये हमारे एलिमेंट्स होंगे तो वो इसको ज़्यादा एब्जॉर्ब करेंगे। तो ये कुछ बेसिक था, आप जाके जो है इसको चेकआउट जरूर कर लेना। और पीसीआई की बुक में शायद ये ठीक ठाक दे रखा है, मतलब वैसे प्रॉपर मिलता नहीं है ना सिलेबस वाइज, तो सिलेबस वाइज जब कुछ भी ना मिले आप पीसीआई में जाके देख लेना, आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो आप इसको करके जरूर जाना, छोड़ के मत जाना, आने के चांस है। तो बस हमारी तरफ से इतना ही, बाकी ट्राई करेंगे आगे वाले आगे चीज़ें सारा कुछ आपको क्लियर कर देंगे। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, नोट्स वगैरह आपको तुरंत मिल जाएंगे, और वीडियो आपको कैसी लगी, चीज़ें समझ आई कि नहीं आई, सारा कुछ आप कमेंट करके जरूर बताओ। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना और अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।